Hello and welcome back to my channel my home and kitchen tips. Friends, video start करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद एक बेल आइकन आएगा, उसे भी प्रेस करना है जिससे नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
फ्रेंड्स, आपके सामने भी ये प्रॉब्लम आती होगी कि बेडशीट पुरानी हो गई है तो उसका क्या किया जाए। आपकी इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने जा रही हूँ इस वीडियो में और मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप पुरानी बेडशीट का इस्तेमाल करके एक बहुत ही उपयोगी और नई चीज़ बना सकते हैं। आज ऐसी बेडशीट का इस्तेमाल करके मैं आपको बताने वाली हूँ एक मल्टी पॉकेट ऑर्गेनाइज़र बनाने का तरीका, जिसे आप चार से पाँच तरीक़ों से यूज कर सकते हैं। आप इसे एज अ शू होल्डर भी यूज कर सकते हैं, किसी भी तरह के शूज़ को आप इसमें रख सकते हैं। दस से बारह जोड़ी शूज़ आप इजीली इसके अंदर रख सकते हैं, या आपके पास काफ़ी सारे पर्स हैं, क्लचेस हैं तो आप इसमें पर्स भी अरेंज कर सकते हैं, या फिर आप इसे एज अ मैगज़ीन होल्डर या फिर बुक्स होल्डर की तरह से भी यूज कर सकते हैं। काफ़ी सारी बुक्स आप इसके अंदर रख सकते हैं, या आप इसे बाथरूम में हैंग कर सकते हैं और एज अ टॉवल होल्डर आप इसे यूज कर सकते हैं। इस तरह से आपने टॉवल को रोल बनाना है और इसके अंदर आप काफ़ी सारी टॉवल्स या फिर कुछ छोटे मोटे कपड़े रख सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा बनता है ये ऑर्गेनाइज़र। पुरानी बेडशीट का इस्तेमाल करके बहुत तरीके से यूज किया जा सकता है इसको। तो कोई भी बेडशीट आपके पास ऐसी है जो कि आपके बेड पर फिट नहीं आती है, या फिर कोई न्यू बेडशीट आपने परचेज की है और उसका फैब्रिक अच्छा नहीं निकला है, यानी कि उसमें बबलिंग वगैरह है, तो उसका यूज कर सकते हैं। मेरे पास ये एक ऐसी ही बेडशीट है जिसका इस्तेमाल मैं करने जा रही हूँ। ये डेढ़ मीटर चौड़ी और दो मीटर लंबी बेडशीट है और इससे मैं कट करके बाद में दिखाऊंगी। उससे पहले मैं आपको इसे पेपर पर कट करके दिखाऊंगी ताकि आसानी रहे, आपको इजीली समझ आ जाए। तो ये मैंने एक पेपर लिया है और इसको मैंने इस तरह से फोल्ड करना है। तो इसे एक बेडशीट की तरह से हम मान सकते हैं। तो इस तरह से इसे फोल्ड करना है, इस तरह से लंबाई में इसे कट करना है और इसमें से 15 इंच का एक पीस मैं कट करके सेपरेट कर रही हूँ। इसका इस्तेमाल करके कुछ और बनाना सिखाऊंगी आपको किसी दूसरे वीडियो में। और ये देखिए, ये मैंने टू पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है, यानी कि बेडशीट को आपने दो हिस्सों में इस तरह से कट कर लेना है, लंबाई का ध्यान रखते हुए। इसकी लंबाई दो मीटर है और मैं पूरे का ही इस्तेमाल करने वाली हूँ। और इसका इस्तेमाल करके मैं एक मीटर लंबा ऑर्गेनाइज़र तैयार कर रही हूँ। आप छोटा बनाना चाहते हैं तो आप इसे एक्स्ट्रा कट करके छोटा कर सकते हैं। तो ये देखिए, लंबाई में दो पीस हमारे पास तैयार थे और इसे फिर से हमने फोल्ड कर लिया है आधा हिस्सा दोनों ही पीसेस को, और इनको सेपरेट कर लेना है, कट कर लेना है इस तरीके से। तो इस तरह से हमारे पास चार पीस तैयार हो जाएंगे।
तो हर पीस की लंबाई तो दो मीटर है और इसकी चौड़ाई बारह इंच है हर पीस की। तो दो पीस हमने इसमें बेस के लिए यूज़ करने हैं, दो पीस हमने यूज़ करने हैं इसमें पॉकेट्स के लिए। तो ये पॉकेट वाला हिस्सा है और इसे हमने इस तरह से स्टिच कर लेना है उल्टी साइड में। इस तरह से दोनों साइड में हमने सिलाई लगा लेनी है दोनों पीसेस में और इसे हम साइड में रख देंगे और इसे हम पॉकेट्स बनाने के लिए यूज़ करेंगे। और ये हमारा पीस बेस बनाने के लिए तैयार होगा। तो इस तरह से हमने दोनों पीसेस को जोड़ना है और उसके बाद हमने इसे फोल्ड कर लेना है। इस तरह से ये फोर फोल्ड हो जाएगा, यानी कि इसमें चार पीस रहेंगे बेडशीट के और इसकी टोटल लंबाई एक मीटर है और हम इसमें कुछ और बेस के लिए यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए हमने इसके चार पीस रखे हैं। अगर ज़्यादा थिक हो रहा है तो आप इसमें से एक पीस कट करके निकाल सकते हैं, तो हमें इसमें बेस के लिए कुछ और लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसको फोल्ड करने के बाद हमने पॉकेट्स को इस तरह से सेट करना है इसके ऊपर, तो आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा कि हम एक्चुअली बनाना क्या चाह रहे हैं, किस तरह से बनेगा। तो ये देख सकते हैं पॉकेट वाले हिस्से को हमने इस तरह से फोल्ड करना है एक साइड में, इस तरह से तीन चार पॉकेट्स हमने बनानी है इसकी। और इसको हमने उल्टा करके दूसरी साइड में दूसरे पीस को इस तरह से लगाकर उसकी भी उतनी ही पॉकेट्स बनानी है और इस तरह से कुछ हमारा ऑर्गेनाइजर दिखाई देगा। तो चलिए अब मैं आपको फैब्रिक पर करके दिखा देती हूँ इसको। और बेसिकली हमने बेस और पॉकेट्स के लिए हमने कपड़े को कट करना है। ये देखिए, ये मेरा फैब्रिक है जो मैंने कट किया है पॉकेट्स के लिए और ये मैंने साइड में इसे स्टिच कर लिया है इस तरीके से। तो ये बारह इंच चौड़ाई में है और दो मीटर लंबा है। ये देखिए, पूरी ही बेडशीट का मैंने यूज़ किया है इसमें, ये देख सकते हैं। और ये हमारा बेस है और ये दूसरा पीस हम यूज करने वाले हैं बेस के लिए, जो मैंने फोर फोल्ड किया हुआ है, जैसा कि मैंने पेपर पर आपको दिखाया था। और ये देखिए, इसकी लंबाई एक मीटर हो गई है फोल्ड करने के बाद और चौड़ाई इसकी भी बारह इंच है। और इस तरह से हम इसे फोल्ड करके हैंग करने के लिए इसमें एक हैंगर लगाएंगे। और ये देखिए, इसको दोनों साइड से हमने स्टिच करना है। एक साइड से मैंने ऑलरेडी सिलाई लगा दी है और दूसरी साइड से भी सिलाई लगा करके चारों कपड़ों को स्टिच कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें पाइपिंग लगाएंगे। साइड में पाइपिंग के लिए मैं ये फैब्रिक यूज कर रही हूँ। इसको बस इस तरह से डबल फोल्ड करके मैंने सिंपल तरीके से पाइपिंग लगा देनी है इसमें। ये देखिए, इस कपड़े को मोड़ना थोड़ा मुश्किल होगा क्योंकि ये काफ़ी सारा थिक हो जाएगा, इसलिए इसमें आप पाइपिंग लगा सकते हैं किसी भी कपड़े की कंट्रास्ट में या सेम कलर की। ये देखिए, ये हमारा पीस हो गया रेडी। और ये जो ओपन साइड है, इस साइड में हमने इस तरह से हैंगर को अटैच करना है। तो इधर से हम इसे हैंग करेंगे और ये टोटल इतनी लंबाई का पीस हमारा तैयार होगा।
अब हमने फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड करना है, बेस वाले फैब्रिक को, और इस तरह से आप मार्किंग कर लें इसमें। चौक से निशान लगा लें, एक बार लगा लिया है मैंने निशान और दोबारा से इसे फोल्ड करना है और इस तरह से फिर से हमने निशान लगाना है अच्छी तरह से, ताकि ये अच्छे से विजुअल हो और उसके बाद डॉट्स को मैच करके हम लाइंस बना लेंगे। तो इधर निशान लगा लिया है मैंने, अब इधर भी हम मार्किंग कर देते हैं दोनों पीसेस पर, यानी कि हमने यहाँ पर पॉकेट्स लगानी है। तो ये देखिए हमारे मार्क्स लग चुके हैं। अब इन डॉट्स को मिला करके हमने लाइंस बना लेनी है। तो मैं इसमें फोर पॉकेट्स बनाने वाली हूँ। तो ये एक सीधा सा तरीका है, इस तरीके से फोल्ड करके आप इसको इजीली देख सकते हैं कि आप इसमें कितनी पॉकेट्स बना सकते हैं। तो इसमें बड़ी बड़ी फोर पॉकेट्स बन जाएंगी। तो हमने इसमें तीन लाइंस बना ली हैं। लाइंस के बीच की डिस्टेंस टेन इंच है, जो कि हमने फोर फोल्ड किया है, उससे अपने आप ही टेन इंच की सारी लाइंस बन चुकी हैं। अब ये हमारा पॉकेट वाला हिस्सा है, इसे मैंने फोल्ड कर लिया है, डबल फोल्ड किया है और इसके बाद एक और फोल्ड करना है इसको। अब इसी तरीके से हमने इस पर भी मार्किंग करनी है ताकि हम इसमें से फोर पॉकेट्स बना सकें। ये देखिए इधर निशान लगा लिया मैंने जिधर फोल्ड था और इधर टू फोल्ड्स हैं, तो यहाँ पर भी आपने अच्छे से निशान लगाना है ताकि आपको डॉट्स अच्छे से दिख सकें। ये देखिए इस तरह से फोर लेयर है ये कपड़े की। अब इसे ओपन कर लेना है और डॉट्स को मैच कर लेना है। इस तरीके से इसमें भी हमारी थ्री लाइंस बनकर तैयार हो जाएंगी, जिससे हमें फोर पॉकेट्स इजीली मिल जाएंगी। तो ये काफ़ी अच्छा तरीका है। फोल्ड करके आप इसे इस तरह से निशान लगा करके और डॉट्स बनाकर लाइन बनाएंगे तो आपको अलग से नापने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इंची टेप से। और ये देखिए एक पॉकेट को हमने मार्क कर लिया है और उसके साथ ही हमने दूसरा पॉकेट वाला जो फैब्रिक है उसको रखा है इसके साथ साथ बराबर, और उसमें भी हमने इसी तरीके से लाइंस बना ली हैं एक हिस्से से नापते हुए दूसरे में। ये देखिए बराबर डिस्टेंस पर हमारी लाइंस बन चुकी हैं। अब पॉकेट वाले हिस्से को हमने बेस पर इस तरह से सेट करना है। ये देखिए ऊपर से ले जाते हुए हर लाइन को लाइन के साथ मैच करना है। बेस पर जो लाइंस बनी हैं उन लाइंस के ऊपर हमने पॉकेट वाले फैब्रिक की जो लाइंस हैं उनको रखना है और उसके बाद हमने इसे स्टिच कर लेना है। ये देखिए इस तरह से जस्ट हमने लाइन के ऊपर ऊपर सिलाई लगानी है और ऊपर और नीचे के हिस्से को भी स्टिच कर लेना है। ये देखिए इस तरह से पॉकेट्स बन पाएंगी इसमें। और उससे पहले हमें लाइन के ऊपर सिलाई लगानी होगी और यहाँ पर भी हमने इसे अटैच करना है ऊपर नीचे दोनों तरफ से। तो ये देखिए मैं पिन लगा देती हूँ यहाँ पर ताकि ये फिक्स हो जाए अपनी जगह पर और उसके बाद आपको स्टिचिंग करके दिखाती हूँ।
ये देख सकते हैं, इस तरह से हमने इसको स्टिच कर लिया है। लाइन के ऊपर हमने सीधी सीधी सिलाई लगा दी है बस, और उसके बाद ये इस तरह से अटैच हो गया है, ऊपर नीचे से भी सिल लिया है। और इस तरह से हम इसे सेट करेंगे तो इसमें इस तरह के पॉकेट्स बन जाएंगे वन साइड में। ये देख सकते हैं एक साइड में पॉकेट बन गए हैं इसमें, और इसी तरह से हमने दूसरी साइड में भी पॉकेट्स बनाने हैं। तो जो सिलाई वाला हिस्सा है वो पीछे दिख रहा होगा, आप वहाँ पर लाइन ड्रॉ कर सकते हैं और उसी तरीके से आपने पॉकेट वाले हिस्से को रखना है इसके ऊपर, और फिर से हम इसे सिल लेंगे उसी तरीके से लाइन के ऊपर ऊपर। ये देखिए, और इधर से स्टिच करते वक्त आपने ध्यान रखना है कि पहले साइड में हमने ऑलरेडी पॉकेट्स इसमें लगा दी हैं, तो सिर्फ सिलाई के ऊपर ऊपर ही आपने सिलाई करनी है, अदरवाइज़ पॉकेट का कपड़ा भी इसमें दब सकता है, तो उसे साइड में कर लें हटा करके। और ये देखिए फाइनली ये हमारा ऑर्गेनाइज़र तैयार हो गया है। ये देख सकते हैं दोनों साइड में इसमें पॉकेट्स हैं, काफ़ी सारा स्पेस है, बहुत सारा सामान आप इसके अंदर रख सकते हैं। और हैंग करने के लिए इसका जो ओपन साइड था उधर मैंने एक स्टील का हैंगर यूज किया है। सिर्फ कपड़े को इस तरह से आपने फोल्ड करना है और यहाँ पर आपने सिंपल सिलाई लगा देनी है और ये अटैच हो गया है इसके अंदर। और इस तरह से आप इसे हैंग कर सकते हैं, अपने वार्डरोब के अंदर हैंग कर सकते हैं, किसी भी खाली स्पेस पर आप इसे हैंग कर सकते हैं। ये देखिए आप इसमें बुक्स रख सकते हैं, मैंने इसमें बुक्स रख दी हैं और आपको पता भी नहीं चल रहा होगा। मैं इन्हें हल्का सा निकाल करके दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से आप काफ़ी सारी बुक्स, मैगजीन्स इसके अंदर रख सकते हैं, पर्स रख सकते हैं, क्लचेस रख सकते हैं, जिससे कि ये इजीली आपको मिल जाएंगे और ख़राब भी नहीं होंगे। ये देखिए मैंने इसमें पर्स रखे हुए हैं, दोनों साइड में आप रख सकते हैं। इसी तरीके से आप इसे बाथरूम में हैंग कर सकते हैं और टॉवल को इस तरह से आपने फ़ोल्ड करना है और काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में आप इसके अंदर टॉवल भी हैंग कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा इसका यूज किया जा सकता है एज अ शू होल्डर। आप इसमें अपने न्यू शूज़ रख सकते हैं या डेली के शूज़ भी आप इसके अंदर रख सकते हैं। मैंने काफ़ी बड़ी-बड़ी पॉकेट्स बनाई हैं, तो इसमें आप एक पॉकेट में दो जोड़ी शूज़ रख सकते हैं, दोनों साइड में इसमें स्पेस है, तो आप काफ़ी सारे शूज़ इसके अंदर रख सकते हैं। तो आप अपनी पुरानी बेडशीट का, चादर का इस्तेमाल करके इस तरह का मल्टी पर्पज ऑर्गेनाइज़र ज़रूर बनाइए, आपके काफ़ी काम आ सकता है। तो ये था आज का वीडियो। Thanks for watching.